हाँ जी दोस्तों, स्वागत है आप सबका फिर से एक बार मेरे यूट्यूब चैनल में। Question number four class ninth का एक्सरसाइज 1.3। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। Express 0.99999 up to so on in the form P by Q. ये जो डॉट्स हैं इसका मतलब मैंने बता दिया आपको कि ये नंबर जो है नाइन रिपीट हो रहा है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है, ओके, यानी कि ये रैशनल नंबर है। जो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग नंबर्स होते हैं वो रैशनल नंबर्स होते हैं और इसको हमें पी बाई क्यू की फॉर्म में दिखाना है। Are you surprised by your answer? बोल रहे हैं क्या आप अपने आंसर से सरप्राइज होंगे, हैरान होंगे। With your teacher and classmates discuss why the answer makes sense. बोल रहे हैं फिर अपने टीचर और अपने क्लासमेट्स के साथ डिस्कस कीजिए कि आंसर में, आंसर में क्या सेंस है और आंसर में कौन सा सेंस है। तो देखते हैं, चलो करते हैं आगे, ठीक है। तो मैं लिखता हूं सॉल्यूशन। हमें 0.99999 पाँच नाइन है, लिखने की पांच लाइन नाइन लिखने की ज़रूरत नहीं है, अगर दो तीन लाइन लिख देते हो और फिर तीन डॉट्स डाल देते हो तो काफ़ी है। ये हमारे पास गिवन है, ओके। और ये हम लेट करेंगे जैसे हमने पिछले क्वेश्चंस में किया था, let x is equal to, ये हम x के बराबर लेंगे 0.999 अप टू सो में तीन ही नाइन लिखता हूँ, ठीक है, पांच नाइन लिखने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आपने पिछले क्वेश्चन किए थे बिल्कुल वैसा ही सेम क्वेश्चन ये भी है। इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे दोनों तरफ से टेन से, okay, multiplying ten on both sides. ये बी बटा एस लिखता हूं मैं, ये बोथ साइड्स है, ओके। तो टेन से मल्टीप्लाई करने से ये टेन एक्स बन जाएगा और टेन से मल्टीप्लाई करने से ये nine point nine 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 up to so आएगा। ये आप कैलकुलेटर पे चेक भी कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे कैलकुलेटर की जो कैपेसिटी होती है ट्वेल्व डिजिट्स होता है, कोई कैलकुलेटर उससे थोड़ा ज़्यादा होता है, तो नाइन नाइन वो बहुत बार दिखाएगा, इट मीन्स कि वो नाइन रिपीट हो रहा है। तो टेन एक्स अभी हम ऐसे ही लिखते हैं इज इक्वल टू ये नाइन पॉइंट नाइन नाइन जो है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं थोड़ा एक्सपेंड करके, nine plus zero point nine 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 up to so on, okay. और टेन एक्स फिलहाल ऐसे ही इक्वल टू नाइन भी ऐसे ही प्लस ये आप देख सकते हो ज़ीरो पॉइंट नाइन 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 ये हमने किसके बराबर लिया हुआ है, यहाँ पे ये हमने x के बराबर लिया हुआ है, तो यहाँ पे इसके बदले हम x लिख लेते हैं, ओके। तो फिर मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको टेन एक्स ऐसे ही, ये x जो है यहाँ पे प्लस पॉजिटिव, यहाँ पे एल एच एस की तरफ ले जाने से ये नेगेटिव बन जाएगा, इक्वल टू यहाँ पे खाली बचा क्या नाइन। तो टेन एक्स को जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं एक एक्स तो बचते हैं नाइन एक्स इक्वल टू वो बराबर आता है नाइन के, और एक्स को ऐसे ही रखते हैं, नाइन को भी ऐसे ही रखते हैं, और ये नाइन इस साइड मल्टीपल है, इस साइड डिवाइड में चला जाएगा, नाइन वन ज़ार नाइन वन ज़ार, तो यहाँ से जो आंसर आएगा एक्स का वैल्यू जो आएगा वो किसके बराबर आएगा, वन के बराबर। आपने देखा कि 0.9999 बहुत बार ये ऑलमोस्ट किसके बराबर होता है, इसका वैल्यू हमें जो फाइनल वैल्यू है वो हमें वन के बराबर आया। इट मींस कि 0.9999 ऑलमोस्ट इक्वल टू वन के होता है। यही इसमें सेंस है। ओके, तो यहाँ तक आप लिख लीजिए, फिर मैं आपको, अ, बाकी पार्ट का जो यहाँ पे लिखा हुआ है, अ, with your teacher and classmates discuss why the answer make sense, इसकी थोड़ी सी एक लाइन लिख लेता हूँ। मैं ऐसे लिखता हूँ कि जो हमने अभी तक किया फ्रॉम एबो, यानी कि एबो का मतलब है जो आपने ऊपर किया, मैंने तो इरेज कर दिया, आप कॉपी पे जब लिखोगे आप नीचे ही लिखोगे ये लाइन कि जो ऊपर हमने किया, it is clear that our, it's clear that our answer, it is clear that 0.999 up to so on is almost equal to 1, यानी कि 0.999 जो है वो ऑलमोस्ट किसके बराबर है, 1 के। तो so the question has sense in it. इसका मतलब है कि क्वेश्चन में क्या है, सेंस है। आपने देखा 0.999 जो है वो ऑलमोस्ट 1 के बराबर आया, इसका मतलब है कि क्वेश्चन में सेंस है। Thank you.